Hello friends, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं जागो फिर एक बार कविता का भावार्थ लिखें। इस क्वेश्चन का आंसर आपको अपने बोर्ड परीक्षा में कैसे लिखना है इसके बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। और ये प्रश्न आपके बोर्ड परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये प्रश्न आपके बोर्ड परीक्षा 2016, 2018 और 2021 में पूछा जा चुका है और ये 20 मार्क्स का पूछा जाता है या फिर 15 मार्क्स का पूछा जाता है, ठीक है। इसलिए ये हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर कैसे लिखना है आपको।
तो भावार्थ में हमें केवल कविता के मूल भाव को लिखना होता है।
तो सबसे पहले हम दो शब्दों का स्थान छोड़ेंगे एंड उसके बाद लिखेंगे जागो फिर एक बार कविता के विषय में। तो जागो फिर एक बार शीर्षक कविता के रचयिता Suryakant Tripathi Nirala जी हैं। निराला जी की यह कविता परिमल कविता संग्रह में संकलित है। ये क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में बन सकता है कि
किस कविता संग्रह में संकलित है, तो परिमल में संकलित है, ठीक है।
जिसका प्रकाशन 1930 में हुआ था। इस कविता में कवि ने भारत के अतीत का गौरवमय चित्रण किया है। इसी संदर्भ में कवि भारतीयों को जगाते रहने का संदेश देते हुए कहते हैं, ठीक है। तो ये भूमिका के तौर पे हमें लिख देना होता है, ठीक है।
तो अब देखते हैं हम कविता का भावार्थ।
तो उसके बाद आपको पैराग्राफ चेंज करना है एंड लिखना है, प्रस्तुत कविता दो खंडों में विभाजित है, जिनमें क्रमशः भारत के गौरवपूर्ण अतीत की ओर ध्यान आकृष्ट करते हुए देशवासियों को जागृत रहने की प्रेरणा दी गई है तथा दूसरे में भारत दुर्दशा के प्रति निराला के कवि मन का क्षोभ अभिव्यक्त हुआ है। तो पहला खंड में क्या है, तो गौरवपूर्ण अतीत बताया गया है भारत का और देशवासियों को जागृत किया गया है, और दूसरा में भारतीय दुर्दशा, ठीक है। ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसलिए आपको याद रखना है, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद आपको नेक्स्ट पैराग्राफ में लिखना है दो शब्दों का स्थान छोड़ते हुए, भारतवर्ष का अतीत अत्यंत समृद्ध रहा है। सिंधु नदी के तट पर रहने वाले आर्य अपनी अद्भुत वीरता का परिचय देने वाले रहे हैं। सवा लाख शत्रुओं पर एक एक सिख के प्राण न्यौछावर करने की प्रतिज्ञा करने वाले गुरु गोविंद सिंह द्वारा गाया गया अमर गान भला क्यों भुला दिया गया। इतिहास साक्षी है कि गुरु गोविंद सिंह बारहों महीने रक्त की होली खेलते रहने वाले महान वीर थे। वीरों की परंपरा वाले इस देश में गीदड़ों का आधिपत्य हो जाना इस देश का दुर्भाग्य है, ऐसा कवि कह रहे हैं। उसके बाद नेक्स्ट पैराग्राफ में आपको लिखना है, भारत ही वह देश है जहां प्रथमतः योग साधना संबंधी ज्ञान का परिचय यहाँ के योग साधकों को हुआ, जो भौतिक संसार के सातों आवरण को भेदने में समर्थ हुए और हजार पंखुड़ियों वाले खिले कमल।
जिसे सहस्त्रार कहा गया।
आगे की पंक्तियां में कवि ने वीरों को वसुंधरा की दुहाई देकर देशभक्ति का ओजस्वी स्वर व्यक्त किया है। कवि कहते हैं कि इस तरह की शक्ति और साहस किसमें है जो शेरनी के गोद से उसके बच्चे को बलपूर्वक छीन सके। क्या शेरनी जीते जी अपने बच्चे को छीनने देगी और वह चुप बैठी रहेगी? अर्थात सिंहनी ऐसा तब तक नहीं होने देगी जब तक उसके प्राण रहेंगे। कवन यानी कि भेड़ होता है, तो कवन भेद ही ऐसी होती है जो अपने बच्चे को गोद से छीने जाने के बाद चुप रहती है। वह दुर्बल होने के कारण अपने बच्चे के छीने जाने के बाद भी टकटकी लगाकर देखती रहती है। वह अपने संतानों के छीने जाने पर दुखी होकर आंसू बहाती रहती है। कहना नहीं होगा कि भारत भूमि वीरों की धरती रही है, सिंहों की धरती रही है, सयारों की नहीं। वस्तुतः जीवित रहने का अधिकारी शक्तिशाली ही हो सकता है। उसके बाद नेक्स्ट पैराग्राफ में आपको लिखना है, कवि भारतवासियों को उनकी शक्ति का स्मरण कराते हुए कहते हैं कि तुम पशु नहीं हो, तुम युद्ध में पराक्रम दिखाने वाले वीर योद्धा हो। तुम क्रूर आचरण करने वाले नहीं हो, तुम न्याय के लिए वीरता का प्रदर्शन करने वाले हो। इस देश के कण कण में, अणु परमाणुओं में ऋषियों के महामंत्र व्याप्त हैं, जो मानव के सुखद एवं मुक्ति प्रदान करने वाले हैं। इसलिए हे भारतवासियों, तुम सदा ही महान रहे हो। तुम्हारे मन में जो दीनता, कायरता की भावना है तथा काम वासनाओं की आसक्ति के भाव उत्पन्न होते रहते हैं, वे सभी नष्ट होने वाले हैं। अतः तुम ब्रह्म स्वरूप हो। यह समस्त विश्व तुम्हारे चरणों की धूल से भी तुच्छ है। आशय यह है कि तुम परमात्मा की सृष्टि के सर्वाधिक सबसे शक्तिशाली प्राणी हो। अतएव तुम अपनी शक्ति को पहचानो और फिर से जाग जाओ। उसके बाद आपको सबसे लास्ट में निष्कर्ष का हेडिंग डालना है एंड लिखना है, जागो फिर एक बार कविता एक संबोधन गीत है। कवि अपने इस गीत के द्वारा भारतीय नवयुवकों को संबोधित करके उनके पराक्रम को जगाने का प्रयास कर रहे हैं। तो पूरी कविता का यही भावार्थ होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो कवि यहाँ पे भारतवासियों को जगाने का प्रयास कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि यह वीरों की भूमि है, यह गीदड़ों का आधिपत्य कैसे हो सकता है यहाँ पे, अगर है तो ये दुर्भाग्य की बात है हमारे लिए। वो कहते हैं कि ब्रह्म स्वरूप हो तुम और यह विश्व तुम्हारी चरणों की धूल है, यानी कि वह कहने का प्रयास कर रहे हैं कि सबसे ऊपर तुम ही हो और तुम ही सबसे ज़्यादा शक्तिशाली हो और, और तुम ही अभी गीदड़ों के आधिपत्य में हो, तो इससे दुर्भाग्य की बात कुछ हमारे लिए नहीं हो सकती है। और ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई शेरनी के पास से उसका बच्चा छीन ले और वह शेरनी चुप रहे, ये भी कवि यहाँ पे कह रहे हैं। और वे कहते हैं कि यहाँ कण कण में अणु परमाणु और ऋषियों के महामंत्र है, ठीक है। तो
ये सब कहने के पीछे कवि का आशय है कि तुम ही सबसे ज़्यादा शक्तिशाली हो।
और वे कहते हैं कि ये भारत भूमि है और भारतीय सदा महान रहे हैं, यानी कि तुम्हारे मन में जो भी दीनता है, जो भी कायरता है, उसे तुम त्याग दो और फिर से तुम जाग जाओ। यानी कि कवि सोए हुए नवयुवकों को फिर से जगाना चाह रहे हैं और ये लिखे हैं जागो फिर एक बार, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने बोर्ड परीक्षा में इस क्वेश्चन का आंसर लिख सकते हैं फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स अगर आप स्नेह निर्झर बह गया है कविता का भावार्थ लिखे ये नहीं देखे हैं तो ये भी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। इसके अलावा जो भी BA 2nd year का इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो सभी का वीडियो मैंने प्रोवाइड करा दिया है आपको, डिस्क्रिप्शन आप देख सकते हैं या फिर आप प्लेलिस्ट भी चेक कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो आई होप आप लोग को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें एंड चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching this video.